Welcome to learn together. मैं हूं संजना और हम लोग देख रहे हैं Bihar state social science first paper को और हम लोग Geography कवर कर रहे हैं और हमारे चैप्टर का नाम है भारत के पड़ोसी देश। तो इसमें हम लोग भारत के पड़ोसी देशों के बारे में पढ़ेंगे, पड़ोसी देशों के बारे में पढ़ेंगे और उसके क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे जो कि एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो आते हैं अपने क्वेश्चन पर। हम लोग क्वेश्चन हमारा क्या बोल रहा है यहाँ पर, तो क्वेश्चन को देखेंगे। तो यहाँ पर अगर क्वेश्चंस की बात की जाए तो बात आती है कि नेपाल की सीमा भारत के किस राज्य से मिलती है। नेपाल की जो सीमा है वो इनमें से भारत के किस राज्य से मिलती है, तो वो मिलती है सिक्किम से। किससे मिलती है? सिक्किम से। Right answer option C. आगे है महाभारत लेख क्या है। महाभारत लेख क्या है, तो ये पर्वत श्रृंखला है। Right answer option A. इसके बाद हम लोग देखेंगे गंडक नदी को नेपाल में किस नाम से जाना जाता है। गंडक नदी जो है इसको नेपाल में किस नाम से जाना जाता है, तो नारायणी नदी के नाम से जाना जाता है। गंडक नदी को नेपाल में नारायणी नदी के नाम से जाना जाता है। Right answer option B. Bhutan की राजधानी कहाँ है, तो भूटान की राजधानी थिम्फू है। कहाँ है? Thimphu. Right answer option C. अगला है भूटान में हिमालय की सर्वाधिक ऊंचाई है। भूटान में हिमालय की जो सर्वाधिक ऊंचाई है वो कितनी है, तो ये है सात हज़ार पाँच सौ चौवन मीटर। कितनी है? सात हज़ार पाँच सौ चौवन metre. Right answer option B. अगला देखेंगे भूटान में औसत वार्षिक वर्षा होती है। भूटान में औसत वार्षिक वर्षा कितनी होती है? दो सौ पचास सेंटीमीटर होती है। Right answer option C. Next है भूटान के कितने प्रतिशत क्षेत्र पर वन का विस्तार है, तो भूटान के लगभग सत्तर प्रतिशत क्षेत्र पर क्या है, वन का विस्तार है। Right answer option C. Bhutan की साक्षरता दर कितनी प्रतिशत है, तो भूटान की साक्षरता दर जो है वो बयालीस प्रतिशत है। अब देखेंगे हम लोग बंगला बांग्लादेश को। तो भूटान के बारे में हम लोग देखें, अब भूटान के बाद से देखेंगे बांग्लादेश को। तो बांग्लादेश का पूर्व का नाम क्या था? बांग्लादेश का पूर्व का नाम क्या था? तो बांग्लादेश को बांग्लादेश से पहले क्या कहा जाता था? पूर्वी पाकिस्तान कहा जाता था, क्योंकि ये पाकिस्तान का ही हिस्सा था तो इसे पूर्वी पाकिस्तान कहा जाता था। Right answer is option A. इसके आगे देखेंगे कि भारत के साथ बांग्लादेश की स्थलीय सीमा की लंबाई कितनी है। तो भारत के साथ बांग्लादेश की जो स्थलीय सीमा की लंबाई है वो चार हज़ार नौ सौ चार हज़ार छियानवे है। कितना है? चार हज़ार छियानवे किलोमीटर है। Right answer option B. एक चीज़ ध्यान में रहेगा कि भारत की आ, किसी देश के साथ में सबसे लंबी जो आ, विदेशी जैसे कि सीमा रेखा कहा जाएगा, विदेशी सीमा रेखा जो है तो वो बांग्लादेश के साथ में ही है। तो बांग्लादेश के साथ में इसकी जो सीमा रेखा है वो कितनी है, तो चार हज़ार छियानवे किलोमीटर है, जो कि सबसे अधिक है।
बांग्लादेश कब स्वतंत्र हुआ? बांग्लादेश कब स्वतंत्र हुआ? तो सत्रह दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को। कब स्वतंत्र हुआ बांग्लादेश? सत्रह दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को। Right answer is option C. Bangladesh कब स्वतंत्र हुआ? सत्रह दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को। इसके बाद हम लोग देखेंगे कि बांग्लादेश एशिया महाद्वीप के किस भाग में है। बांग्लादेश जो है वो एशिया महाद्वीप के किस भाग में है? तो ये दक्षिण भाग में है। किस भाग में है? दक्षिण भाग में है। Right answer option B. इसके बाद हम लोग देखेंगे कि ब्रह्मपुत्र नदी की बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है? तो ब्रह्मपुत्र नदी को बांग्लादेश में हम बोलेंगे जमुना के नाम से जाना जाता है। किस नाम से? जमुना के नाम से जाना जाता है। Right answer option B. अब बांग्लादेश के बाद देखेंगे श्रीलंका को। श्रीलंका की आकृति कैसी है? तो श्रीलंका की आकृति अंडाकार है। कैसी है? अंडाकार है। Right answer option B. इसके बाद से देखेंगे पिदुरताल गाला। पिदुरताल गाला श्रीलंका का एक प्रमुख स्थलाकृति है। तो ये क्या है? तो ये शिखर है। क्या है? शिखर है। Right answer is option C. Sri Lanka की राजधानी कहाँ है? श्रीलंका की राजधानी कोलंबो है। कहाँ है? Colombo. Right answer option B. Next है, भारत से श्रीलंका को अलग करता है। भारत से श्रीलंका को पाक जल संधि अलग करता है। क्या अलग करता है? पाक जल संधि अलग करता है। Right answer is option A. इसके बाद देखेंगे श्रीलंका में लोकतंत्र की स्थापना कब हुई? श्रीलंका में लोकतंत्र की स्थापना कब हुई? तो ये हुई उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में। कब हुई? उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में। Right answer is option D. आगे है, पाकिस्तान का सबसे बड़ा हवाई अड्डा कहाँ है? पाकिस्तान का सबसे बड़ा हवाई अड्डा जो है वो इस्लामाबाद में है। अब हम लोग पाकिस्तान को देख रहे हैं तो पाकिस्तान की का जो सबसे बड़ा हवाई अड्डा है वो इस्लामाबाद में है। अगला है, खेल सामान बनाने में विश्व प्रसिद्ध है। खेल सामान बनाने में विश्व प्रसिद्ध कौन है? सियालकोट है। कौन है? सियालकोट है। Right answer is option C. Next है, पाकिस्तान की सबसे प्रसिद्ध चोटी तख्त सुलेमान की ऊंचाई क्या है? तो तख्त सुलेमान की ऊंचाई है तीन हजार सात सौ सत्तर मीटर, तीन हजार सात सौ सत्तर metre. Right answer is option B. आगे देखेंगे सिंधु नदी बहती है। सिंधु नदी बहती है तो ये उत्तर से दक्षिण की ओर बहती है। सिंधु नदी कैसे बहती है? तो उत्तर से दक्षिण की ओर बहती है। Right answer option C. अब देखेंगे हम लोग नेपाल की राजधानी कहाँ है? तो नेपाल की राजधानी काठमांडू है। कहाँ है? Kathmandu. Right answer is option C. Next, Nepal का सर्वोच्च पर्वत शिखर एवरेस्ट नेपाल में किस नाम से जाना जाता है? तो एवरेस्ट को नेपाल में किस नाम से जाना जाता है? तो सागर माथा के नाम से जाना जाता है। किस नाम से? सागर माथा के नाम से इसे जाना जाता है। Right answer option C. अगला देखेंगे पाकिस्तान में वर्षा का औसत क्या है? तो पाकिस्तान में वर्षा का जो औसत है ये पैंतीस सेंटीमीटर है। कितना है? पैंतीस centimetre. Right answer is option D.
Next है, पाकिस्तान की कितनी प्रतिशत भूमि कृषि योग्य है? तो पाकिस्तान की उन्नीस प्रतिशत भूमि ही है जो कि कृषि योग्य है। Right answer option A. Next है, पाकिस्तान की कितनी प्रतिशत जनसंख्या कृषि में संलग्न है? तो पाकिस्तान की लगभग बहत्तर प्रतिशत जनसंख्या जो है वो क्या है, कृषि में संलग्न है। Right answer option B. आगे देखेंगे पाकिस्तान में कितने प्रतिशत भूभाग पर वन फैला हुआ है? तो पाकिस्तान में वन कितने प्रतिशत भाग पर है? तो तीन प्रतिशत भाग पर ही केवल वन है पाकिस्तान में। Right answer option D. आगे देखेंगे पाकिस्तान में कितनी प्रतिशत कृषि भूमि को सिंचाई की सुविधा उपलब्ध है? तो कितने प्रतिशत कृषि भूमि को सिंचाई की सुविधा उपलब्ध है? तिरसठ प्रतिशत को। Right answer is option A. Next देखेंगे लौह इस्पात का उत्पादन पाकिस्तान में कहाँ होता है? तो लौह लौह इस्पात का जो उत्पादन है ये पाकिस्तान में मुल्तान में होता है। Right answer option B. Next है, पाकिस्तान के उत्तर पश्चिम में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? तो पाकिस्तान के उत्तर पश्चिम में पथरीली मिट्टी पाई जाती है। Right answer option A. अगला देखेंगे निम्नलिखित में कहाँ खनिज तेल का उत्पादन पाकिस्तान में किया जाता है? तो पाकिस्तान में खनिज तेल का उत्पादन कहाँ होता है? खैरपुर में होता है। Right answer option A. निम्नलिखित में किस स्थान में कोयले की खदान पाकिस्तान में नहीं है? पाकिस्तान में कोयले की खदान नहीं है कहाँ पर? तो जितराल में नहीं है। कहाँ नहीं है? जितराल में नहीं है। Right answer option D. अब देखेंगे जोब घाटी किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? तो जोब घाटी जो है वो क्रोमियम के लिए प्रसिद्ध है। Right answer option C. अगला है, निम्नलिखित में किस स्थान पर पाकिस्तान में गैस आधारित उद्योग का विकास किया गया है? गैस आधारित उद्योग का तो सुई में। कहाँ पर? सुई में। Right answer option A. Next देखते हैं पाकिस्तान में रसायन पदार्थों के बनने का सबसे बड़ा कारखाना कहाँ है? तो रसायन पदार्थों के बनने का सबसे बड़ा जो कारखाना है वो दाऊद खेल में है। कहाँ है? दाऊद खेल में। Right answer option D. इसके बाद जैकोबाबाद किस कारण जाना जाता है? तो जैकोबाबाद जो है ये सबसे गर्म क्षेत्र है। जैकोबाबाद जो है वो सबसे गर्म क्षेत्र है। Right answer option B. अगला है पाकिस्तान का क्षेत्रफल कितना है? पाकिस्तान का क्षेत्रफल कितना है? तो आठ लाख वर्ग किलोमीटर है। कितना है? आठ लाख वर्ग किलोमीटर है। Right answer option B. अगला देखेंगे पाकिस्तान का दक्षिण पश्चिम पठारी क्षेत्र क्या कहलाता है? तो पाकिस्तान का जो दक्षिण पश्चिम पठारी क्षेत्र है वो बलूचिस्तान कहा जाता है। Right answer is option C. इसके बाद हम लोग देखेंगे पाकिस्तान को किस नदी की देन कहा जाता है? तो पाकिस्तान को सिंधु नदी की देन कहा जाता है। Right answer is option D.
इसके बाद है निम्नलिखित में कौन पाकिस्तान का बांध नहीं है? पाकिस्तान का बांध कौन सा नहीं है? तो हिंदू जो है ये पाकिस्तान का बांध नहीं है। Right answer is option D. Next देखेंगे मंगला क्या है? मंगला क्या है? तो मंगला पाकिस्तान स्थित एक बांध है। मंगला पाकिस्तान स्थित एक क्या है? बांध है। Right answer is option B. Next, Pakistan की भारत के साथ सीमा रेखा की लंबाई कितनी है? तो पाकिस्तान की भारत के साथ में सीमा रेखा की जो लंबाई है ये दो हज़ार नौ सौ बारह किलोमीटर है। दो हज़ार नौ सौ बारह kilometre. Right answer option B. Next, Pakistan की तटीय सीमा की लंबाई कितनी है? तो पाकिस्तान की तटीय सीमा की लंबाई एक हज़ार छियालीस किलोमीटर है। कितना है? एक हज़ार छियालीस kilometre. Right answer option A. Next, Pakistan की राष्ट्रभाषा क्या है? तो पाकिस्तान की राष्ट्रभाषा उर्दू है। Right answer is option A. Next है पाकिस्तान की जनसंख्या लगभग कितनी करोड़ है? तो पाकिस्तान की जनसंख्या लगभग सत्रह करोड़ है। Right answer option D. अगला है पाकिस्तान में जन जन घनत्व कितना प्र, कितना प्रति व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है? पाकिस्तान में जन घनत्व कितना व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है? तो यहाँ पर हो जाएगा कि ये दो सौ सोलह। Right answer is option B. Next, Islamabad का तापमान औसतन जनवरी और जून में कितना डिग्री सेल्सियस तक चला जाता है? तो जनवरी और जून में इसका जो तापमान होता है वो दो से चालीस डिग्री हो जाता है। Right answer option C. अब देखेंगे पाकिस्तान का सबसे बड़ा हवाई अड्डा कौन सा है? तो पाकिस्तान का सबसे बड़ा हवाई अड्डा इस्लामाबाद है। Right answer option B. Next, निम्नलिखित में कौन नगर खेल के सामान बनाने के लिए विश्व प्रसिद्ध है? तो खेल का सामान बनाने के लिए विश्व प्रसिद्ध है Sialkot. Right answer option C. आगे देखेंगे पाकिस्तान की सबसे प्रसिद्ध चोटी तख्त सुलेमान की ऊंचाई कितनी है? तो तख्त सुलेमान की ऊंचाई जो है वो तीन हज़ार सात सौ सत्तर मीटर है। कितनी है? तीन हज़ार सात सौ सत्तर metre. Right answer is option B. अगला देखेंगे कि सिंधु नदी का बहाव किस दिशा में है? तो सिंधु नदी का जो बहाव है ये उत्तर से दक्षिण की ओर है। Right answer option B. Next, Pakistan में परमाणु शक्ति उत्पादन केंद्र कहाँ स्थित है? तो परमाणु शक्ति उत्पादन केंद्र जो है वो कुहूटा में स्थित है। कहाँ पर? कुहूटा में। Right answer is option B. Asia की सबसे बड़ी चीनी मिल कहाँ स्थित है? एशिया की सबसे बड़ी चीनी मिल जो है वो मारदान में है। कहाँ है? मारदान है। Right answer is option A. Next है पाकिस्तान का कौन सा स्थान दरी बनाने के लिए प्रसिद्ध है? दरी बनाने के लिए प्रसिद्ध है कौन सा? तो शिकारपुर जो है ये दरी बनाने के लिए प्रसिद्ध है। Right answer option B.
अगला है, खैरपुर किससे सामान बनाने के लिए प्रसिद्ध है? तो खैरपुर जो है वो चमड़ा से सामान बनाने के लिए प्रसिद्ध है। Right answer option C. Next है, निम्नलिखित में कौन सा पदार्थ है पाकिस्तान के प्रमुख निर्यात में शामिल है? तो पाकिस्तान के प्रमुख निर्यात में कपास भी है, सेंधा नमक भी है और सूखे फल भी हैं। तो राइट आंसर ऑप्शन डी, इनमें से सभी। अगला देखेंगे तो निम्नलिखित में कौन पाकिस्तान के प्रमुख आयात की वस्तु नहीं है? आयात की वस्तु नहीं है तो जूते जो है ये आयात की वस्तु नहीं है। Right answer is option D. Next देखेंगे, पाकिस्तान में टेलीफोन बनाने का कारखाना कहाँ स्थापित है? तो टेलीफोन बनाने का जो कारखाना है वो हरीशपुर में है। Right answer is option C. अगला है, भारत के कितने राज्यों की सीमाएं नेपाल से छूती हैं? तो भारत की पांच राज्यों की सीमाएं जो है वो नेपाल को छूती हैं। Right answer is option D. तो इसी प्रकार से हमारे और भी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल के साथ में बने रहें। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। इस वीडियो का जो नेक्स्ट पार्ट है तो वो अगले वीडियो में आप लोगों को मिलेगा। इस वीडियो को देखने के बाद आप नेक्स्ट वीडियो को ज़रूर देखिएगा, तब जा करके ये सेशन जो है वो पूरा कंप्लीट होगा। और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।